Create new definition of time. Time के बारे में सबको पता है, time फ्लाइज, time उड़ जाता है, बहुत जल्दी बीत जाता है, खासकर जब खुशी में हो आप। दुख के समय में time तो बीते नहीं बिताया जाता, काटते नहीं कटता। तो time जो है एक ऐसी चीज़ है जो अच्छा भी साबित होता है, बुरा भी साबित होता है। लेकिन अगर आप एक चीज़ सोचें, आपको क्या चीज़ सबसे ज़्यादा प्यारी है इस दुनिया में? हमें प्यारा है समय, कि हमारे पास खूब समय हो और हम एंजॉय करें, हम मस्ती करें बहुत सारी। लेकिन जो चीज़ सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल है और सबसे ज़्यादा चाहिए, आपने कभी सोचा है हम कितना वर्स्ट यूज़ करते हैं time का? हमें नहीं पता एक सेकंड की भी कीमत, कहीं पर भी होते हैं हम वेस्ट कर रहे होते हैं। अगर हम बिना वजह टीवी देख रहे हैं, कुछ वहाँ से नहीं मिलने वाला है, डेली सोप्स हैं, सीरियल्स हैं, जो ऑलरेडी फैमिली में प्रॉब्लम्स हैं, बस उन्हीं को वो लोग पिक्चराइज करके अट्रैक्टिव बनाकर हमें दिखा रहे हैं, वहाँ आपका समय बर्बाद हो रहा है। बिना वजह आप गाने सुन रहे हैं, मीनिंगलेस गाने हैं, कुछ नहीं हासिल हो रहा है, किसी भी तरह की तरक्की आपकी नहीं हो रही है, तो आप अपना समय वेस्ट कर रहे हैं। आप किसी पर गुस्सा कर रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, आप अपना समय वेस्ट कर रहे हैं। तो इस समय को जो उड़ जाता है, जो ख़त्म हो जाता है और हमारे पास है भी लिमिटेड, उसको हम क्यों बर्बाद कर रहे हैं? आज से हम नई डेफिनेशन क्रिएट करते हैं time की। हम अपने रिजल्ट डेज, प्रेपरेशन डेज और रेस्ट और रिक्रिएशन डेज को डिफाइन करते हैं। हम डिसाइड करते हैं कि कौन से दिन हमारे बहुत ज़्यादा productive होंगे, कौन से दिन हम अपने प्लानिंग में यूज़ करेंगे और कौन से दिन हम बिल्कुल सिर्फ आराम करेंगे, मज़े करेंगे, मस्ती करेंगे, फैमिली के साथ time स्पेंड करेंगे। अब फैमिली के साथ मज़ा करना, मस्ती करने का ये मतलब नहीं है कि सारे फैमिली मेम्बर्स फ़ोन पकड़ के बैठे हैं, नहीं। फ़ोन्स को साइड पर रखना, सिर्फ आपस में बात करना, एक दूसरे के दिल की सुनना, कहीं घूमने जाना, बच्चों को नई नई चीज़ें दिखाना, ये रिक्रिएशन time होता है। या आपकी कोई हॉबीज़ हैं, किसी को खेलने का शौक़ है, किसी को आ, कोई अपनी स्किल को डेवलप करने का मन करता है, वहाँ time देना रिक्रिएशन होता है। तो हमें रिजल्ट डेज मीन्स जब आपकी मेहनत रंग लाएगी और आप कुछ productive वर्क कर रहे होंगे तो वो आपके रिजल्ट डेज में काउंट होगा, जहाँ से आपको शायद पेमेंट भी मिल सकती है या एक सेटिस्फैक्शन मिल सकता है। दूसरा, और दिन कैसे बिताने हैं हमको, या दिन में कुछ पार्ट्स डिवाइड कर सकते हैं, productive या रिजल्ट time या प्रेपरेशन time और रिक्रिएशन time, और इसको महीने के हिसाब से दिनों में भी बांटा जा सकता है, वो आपकी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग है। प्लानिंग में भी आपको ज़रूर समय देना ही देना है। बिना प्लानिंग के अगर आप काम करते हैं तो time ज़्यादा वेस्ट होता है, स्ट्रेस बिल्डअप होता है और हैसल क्रिएट हो जाती है, परेशान होते हैं आप। लेकिन जब वही एक time रूटीन सेट कर देते हैं कि इस समय पर ये करेंगे, इस समय पर वो करेंगे, इस चीज़ के लिए इतना time, तो आप बैलेंस रहते हैं, निश्चिंत रहते हैं। बाकी का time आप जो भी काम कर रहे हैं वहीं पर फोकस कर सकते हैं। प्लान नहीं किया है तो ऑल time वरी रहेगी, अरे वो काम भी करना है अभी, उसकी टेंशन पड़ी रहेगी। तो जो कर रहे हैं वो भी एंजॉय नहीं कर पाएंगे और जो करना है वो तो भी है ही दूर।
इसके अलावा रेस्ट और रिक्रिएशन वो बहुत ज़रूरी है। चार्ज अगर आप खुद को करना चाहते हैं तो आपको रेस्ट भी चाहिए, रिक्रिएशन भी चाहिए और इन गैजेट्स से दूरी बनाना भी ज़रूरी है। गैजेट्स हमारी लाइफ में बहुत ज़रूरी हैं, हर चीज़ हमारी इनसे फास्ट हो जाती है, बहुत हेल्प मिलती है। लेकिन अगर गैजेट्स पे ही सारा फोकस रखेंगे, सारा time गैजेट्स के साथ स्पेंड करेंगे, तो हम अपने ह्यूमन होने की फीलिंग को कब महसूस कर पाएंगे कि हम ह्यूमन बीइंग्स हैं, हमारा कनेक्शन कुछ और भी है, इस नेचर के साथ भी हमारा कोई रोल है, कनेक्शन है, यहाँ जो भी चीज़ें हमारे आसपास हैं इनको भी हमें ही देखना है, तो वो सारा time भी हमें ही निकालना है। कुल मिलाकर आपको अपने time को मैनेज करना सीखना है ताकि आप ज़्यादा productive हों और स्ट्रेस अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल दूर ले जाएं। तो एक नई डेफिनेशन time को देनी है, बस वेस्टेज को रोक लेना है और पूरी तरह से इंश्योर करना है कि आप जो भी काम करें उससे आपकी बढ़ोतरी होनी चाहिए, चाहे आपकी फीलिंग्स की बढ़ोतरी हो, मीन्स आप अच्छा फील करें, चाहे आपकी इनकम बढ़ रही हो, चाहे आपकी रेप्यूटेशन बढ़ रही हो, चाहे आपका स्किल सेट डेवलप हो रहा हो। कहीं से भी अगर आपको लगे कि आप में कुछ घटा, मीन्स अगर आप किसी की बुराई करने के लिए कुछ देर खड़े हो गए तो वो time भी वेस्ट हो गया, एनर्जी भी डाउन हो जाएगी, फीलिंग भी बहुत ख़राब होगी, तो हर तरीके से चीज़ घट गई। तो जहाँ पर लगे कि ये चीज़ घटने वाली है उस काम को कभी दोबारा नहीं करना है, उस काम के लिए समय बर्बाद नहीं करना है। इस तरीके से अपने time को डिफाइन करना है। Thank you.